मैं किर्थी परोहा कक्षा बार्वी की जी विज्ञान की क्लास में आपका बहुत स्वागत करती हूं बच्चों इसके प्रीविएस वीडियो में हमने परागन की क्रिया को समझा था कि वाट इस पॉलिनेशन और उसके टाइप आज हम पुष्पी पौधू में लेंगिक प्र नर्यूगमकत का निर्माण हो चुका नर्यूगमक निरमाण हो चुका नर और मादा यूगमक के लिए आवश्यक्त पॉलिनेशन हो चुका तक इस प्रकार से होता है करेंे चलिए देखते हैं सबसे पहले हम देखें जो following문通विए उसके प्स्तिल पर श्म थायांग से पुषपका, जायांगभाग या इस्त्रीकेसर जो कहलाता है वो पिस्टिल कहलाता है मैं फिर से रिवाइज करूं तो यह तीन पार्ट से मिलके बनता है इस्टेग्मा, स्टाइल और ओवरी अर्ठाथ वर्तिकाग्र, वर्तिका और अंडाश है इन चीजों से मिलके पिस्टिल निर्मित होता है और इसी प्रकार अगर हम बात करें तो यह है पुंकेशर इसकी संद्रचना हम बहुत अच्छे से समझ चुके हैं प्रीवियस मेडियो में इसमें होता है फिलामेंट और एंथर एंथर याने पराग कोश इस पराग कोश में कि फटता है तो पराग कणों का निर्माण होता है यह जो पराग कण हैं यह नर्युगमक हो गए और इसी प्रकार से यहां पर औलुद में बूर कोश होता है जो कि माधा युगमक फीमेल उसको गैमीट को रिप्रेजेंट करता है तो हमारा आज का जू वीडियो है कि यह जो सब्सक्राइब होते हैं अब यहां पर आने के बाद उनमें कौन सी क्रिया होती है उसका अध्यन हम करेंंगे सबसे पहले हम यह समझेंगे कि जब भी परागण होता है माल लिए यह फ्लावर के पार्ट है और इसमें परागण की क्रिया हो गई तो ऐसा आवश्यक नहीं कि उसी फूल के उसी प्रजाती के परागपन इसके सिग्मा या वर्तिकागर पराकर रुकें हो सकता है उसमें कोई कि यह पहचान सके कि जो परागपन मेरे यहां पराकर के अधैस हुआ है वो आसंगित हुआ है वो मेरे ही प्रजाती के परागपन है या कि किसी दूसरे पौदे की वो इसको पहचान लेती है इसको ही हम पराग और इस तरीकेशा पारसपरिक्रिया कहते हैं तो बर्तिकागर पर अपने ही पुष्व के परागण को पहचानने की क्या होती है एबिलिटी होती है और उसके कारण वो उसको पहचान पाता है यहां पर अगर हम चित्र में देखें तो देख रहे हैं वच्छ पस्त दिख रहा है कि यहां पर वर्टिकागर पर जरूरी नहीं कि एक ही प्रका अगर के भी पॉलन ग्रेंज गिर सकते हैं दूसरे पोदू के भी आम के भी दूसरे प्रजातियों के भी पॉलन ग्रेंज वहां पर गिर सकते हैं लेकिन जो वर्टिकागर कर सरा होता है यह इसमें इतनी एबिलिटी होती है कि वो डाइगनोज करता है कि हमें किस पॉलन ग्रेन को, कौन से परागकन को आगे निशेचन के लिए अंदर जाने की अनुमती देना है जब वो इस चीज को रिकनाइज कर लेता है, तभी यहाँ पर वो पॉलन ग्रेन पर जह जो है, वर्तिकागर पर जो ज़ल उपस्तित होता है, जो सुगर खंटेंट होता है, उसको शोक करके अपने आकार में व्रिद्धी कर लेता है और फिर यही pollen grain में किस चीज़ का निर्माण हो जाता है? pollen tube बनना चालू हो जाती है जब यह pollen tube बनती है तो यह क्रमशह नीचे की ओर बढ़ती है अर्थात यहां पर उसका interaction होता है वर्तिकाग्र से और यह आगे बढ़ करके निशेचन अर्थात फर्टिलाइजेशन के लिए आगे की क्रिया करती है तो बच्चों यहां पर इसको हम इस प्रकार से भी short में समझ सकते हैं कि सबसे बहले क्या होगा नंबर वन पर परागण की क्रिया होगी और परागण की क्रिया के बाद यह पहला नंबर वन step कहलाएगा दूसरा परागण आसंजन अर्थात जो परागण है वो वर्तिकाग्र परागण के इखटा होते हैं होते हैं तीसरे स्टेप क्या होगा प्रागकर्ण पर पर मोजूद है शुगरी Pannteaur they go सोक लेंगे जिसकiemand simply क्या होगा अंकुरंद के वह अंकुरण पर होगा पर स्टेप नलिका पराग नली का द्वारा वर्टिकाग्र वेदन. अब पराग नली का जब अंकुनन हो जाएगी, उसमें पोलिक्टिूग की निर्माण हो जाएगी याशाट में लिख जैती हूँ, तो आपको बहुत अच्छे से याद रहेगा. जब इसमें पोलिक्टिूग निर्माण कर ले वहां जाने के बाद कौन सी अभिक्रिया होगे नंबर 6 पर निशेचन की अभिक्रिया तो परागर से ले करके निशेचन के पूर्व तकक्का जितना ये क्रम आप देख रहे हैं लाइन से इतना हिस्टा कहलाता है पराग इस्त्री के सर पारस्परिक्रिया इतने जो पद है ये पराग इस्त्री के सर पारस्परिक्रिया के अंतरगत आते हैं अब ये जो निशेचन वाला जो पद है इसको वच्चों हम अपने नेक्स वीडियो में डिस्कस करेंगे कि दोहरा निशेचन क्या है प्यूजन क्या है इसके बारे में हम आपसे नेक्स वीडियो में डिस्कस करेंगे थैंकि बच्चों झालबाट झालबस